नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं Mukesh Jani. दोस्तों, कुछ चीज़ों को आहार में लेने से उनसे जुड़े ग्रह की शुभ दृष्टि हमारे जीवन में बननी चालू हो जाती है। हमारी जन्म पत्री में वो ग्रह कहीं भी है, कोई भी स्थिति में है, वो देखना नहीं है। कुछ ऐसे छोटे छोटे प्रयोग करके हम वो ग्रहों को बैलेंस कर सकते हैं। दोस्तों, रोटी तो हर घर में बनती है, मगर रोटी के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें डालने से उनसे जुड़े ग्रह शुभ दृष्टि देने लगेंगे, ग्रह बैलेंस होंगे। दोस्तों, आज जो उपाय शेयर करता हूँ वो उपाय से आपका गुरु, चंद्र और शुक्र तीन ग्रह बैलेंस होंगे। बहनें जब रोटी का आटा बनाए तब सभी घर में थोड़ा नमक तो डालते ही है रोटी के आटे में, मगर साथ में चुटकी भर हल्दी डाले और एक चम्मच दूध की डाले। उन आटे से आप रोटी बनाए। या तो रोटी के आटे बनाने में जो पानी आप लेते हैं आटा बनाने में, वो पानी में एक चम्मच दूध की डाल दे, चुटकी भर हल्दी डाले और वो पानी से आप रोटी का आटा तैयार करें। ये छोटा प्रयोग है, मामूली प्रयोग है, एक रुपये का भी खर्च नहीं है, मगर आपके तीन ग्रहों को ये प्रयोग बैलेंस कर देगा। बस दोस्तों, कल फिर मिलेंगे कुछ नया कुछ अलग लेके। धन्यवाद। वंदे मातरम।